Hello Guys, कैसे हैं आप सभी लोग। होप कि आप सभी अच्छे होंगे। अगर आप अपने android phone के keyboard से बोर हो गए हैं और आप कुछ इंटरेस्टिंग देखना चाहते हैं तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक इंटरेस्टिंग एंड Colorfull keyboard के बारे में, जो कि आपके फ़ोन को अलग ही लुक देने वाला है और आप इसको बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। तो आज का video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो video को पूरा देखें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और अगर आपको video हेल्पफुल लगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें and press the bell icon, ताकि जब भी हम कोई video को अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचे। तो चलिए video को आगे बढ़ा लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे अपने प्ले स्टोर पर, जिसमें आपको सर्च करना पड़ेगा Rockey Keyboard. तो चलिए प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि हम प्ले स्टोर पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर टाइप करेंगे Rockey Keyboard. तो जैसे कि मैंने पहले ही सर्च कर रखा है, मैं इसको पहले से ही यूज कर रहा हूँ। तो Rockey Keyboard आप टाइप कर लेंगे और जैसे कि मैं पहले से यूज करता हूँ तो इसको मैंने पहले से इंस्टॉल भी कर रखा है, तो आप इसको ओपन कर लेंगे। तो इसके लिए आपको ओपन पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पर ये आपको परमिशन मांगेगा, जो आपका जो android phone का जो keyboard है उसको हटाने से इसको इनेबल करने के लिए आपको परमिशन मांगेगा, जो कि आपको दे, दे देनी है। तो यहाँ पे इनेबल Rockey पर क्लिक करेंगे और जैसे ही Rockey क्लिक करने के बाद ही आपको कुछ ऐसे परमिशंस मांगे तो आपको ओके कर देना है यहाँ पर। फिर इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा जो आप परमिशन देने के बाद तो आपको यहाँ पर स्विच टू Rockey कर देना ताकि ये हमेशा के लिए इनेबल हो जाए। तो आप सीधे Rockey को चूज़ कर लेंगे और यहाँ पे चूज़ करने के बाद ये सीधे परमिशन मांगेंगे, फिर एक्टिवेट इसको कर देंगे, सेट नाउ कर देंगे। इसके बाद करने के बाद कुछ ये परमिशन मांगेंगे, अगर आप डिवाइस को अपने मीडिया को एक्सेस करना चाहते हैं तो आप अलाउ कर देंगे, नहीं करना चाहते हैं तो आप डैनी कर देंगे। जैसे कॉन्टैक्ट नहीं करना चाहते तो मैं डैनी कर दूंगा और मैनेज फ़ोन कॉल्स को कॉल्स को भी डैनी कर दूंगा। तो चलिए स्विच कर लेते हैं इसको। इसके करने के बाद ये कुछ ऐसा सभी परमिशंस देने के बाद कुछ आपको ऐसा यहाँ पे ये डेमो देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं लाइव वॉलपेपर जो चल रहा है, बबल्स टाइप जो है, तो आप यहाँ पे बदल भी सकते हैं। तो इसके लिए आपको बैक करना पड़ेगा। नेक्स्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे होम स्क्रीन आ जाती है, जैसे कि आपको क्या-क्या फीचर्स देखने मिलते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि आप यहाँ अपने मन का भी वॉलपेपर लगा सकते हैं या फिर इसमें जो वॉलपेपर है वो भी आप लगा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक लगा के दिखा देता हूँ, जैसे मैं ये सेलेक्ट किया हूँ तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये लग जाएगा। तो इसके बाद आपको दिखाता हूँ थ्री डी इफेक्ट। तो इसमें थ्री डी इफेक्ट काफ़ी कमाल के होने वाले हैं। आप दिखाइए, देखिए यहाँ पे जो भी आपको सेलेक्ट करना है, जैसे कि लिप्स वगैरह, स्टार या फिर सनफ्लावर, तो ये आपको लाइव चलते हुए दिखाई देंगे। और इस एक भी इसका और एक और फंक्शन है जो कि मुझे बहुत पसंद लगा, वो ये है लाइव वॉलपेपर है, जो कि एक और इस।
चलते हैं जो कि होने वाला है फ्लोइंग, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग लगता है। तो चलिए देखते हैं इसको। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने कलर का वॉल वाटर है जो वो चूज़ कर सकते हैं। और ये आप जैसे ही स्क्रीन इसको घुमाएंगे ये वैसा ही जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं हम इधर करेंगे तो ये इधर जाएगा और इधर करेंगे तो ये इधर जाएगा। तो सबसे पहले इसको हम अप्लाई कर देंगे। तो अप्लाई कर देते हैं तो ये आपको एक डेमो देगा। तो चलिए उस डेमो को देखते हैं। आप देख पा रहे हैं जैसा हम रोटेट करेंगे वैसा ही ये वाटर जाएगा। अगर आप इधर लेफ्ट करते हैं तो ये लेफ्ट जाएगा। देखिए अगर हम राइट करते हैं तो ये इसको राइट देगा। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और अट्रैक्टिंग हो रहा है, ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो होप कि आप इसको यूज करेंगे कि वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और इसमें एक और फीचर आता है वो है गेम का। आप इसको यूज करते करते गेम भी खेल सकते हैं। तो चलिए आपको एक प्ले करके दिखा देता हूँ मैं गेम। तो जैसे हम गेम पर प्ले करेंगे तो कुछ आपको ऐसे गेम दिख जाएंगे। तो चलिए एक गेम खेल के देख लेते हैं। इसे ओपन करें, ये इसके लिए डाउनलोड लेगा आपको। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये गेम ऑन हो गया। तो चलिए आप खेल को दिखा देता हूँ मैं। तो इसके लिए ऐसा करना पड़ेगा, आप इसको गेम को खेलना पड़ेगा। आप कुछ इसके इंस्ट्रक्शन भी दिए होंगे जो आज जहाँ से आप देख सकते हैं कि ये गेम कैसे खेले जाएंगे। तो जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप, मैंने लेवल क्लियर कर दी है। यहाँ पर काफ़ी सारे गेम हैं, आप सभी को ट्राई कर सकते हैं। आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी गेम हैं, तो आप जो आपको पसंद आए वो यहाँ पे खेल सकते हैं। आपको और भी फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप एलईडी, आप यहाँ पे किसी को भी सेलेक्ट कर लेते हैं। ये सारे लाइव keyboard होते हैं। तो आपको चलिए मैं एक बता देता हूँ, जैसे कि आप तो जैसा कि आप देख सकते हैं वो keyboard लोड हो गया। तो यहाँ पर हम टाइप भी कर सकते हैं। तो देखिए कितना अट्रैक्टिंग दिख रहा है ये keyboard, काफ़ी ही मज़ेदार होने वाला है ये keyboard. तो आप इसको ज़रूर डाउनलोड करें। और भी काफ़ी फीचर्स हैं इसमें, जैसे कि आप स्टिकर को भी चूज़ कर सकते हैं, keyboard के साइज़ को भी, जैसे आप राउंड करना चाहते हैं यहाँ पे कॉर्नर, तो काफ़ी इसमें फीचर्स हैं, आप वो आप देख लेंगे। तो आपको जैसा आपको अच्छा लगे वो आप अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर काफ़ी इंटरेस्टिंग ये keyboard है। तो अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें and share and press the bell icon. Thank you for watching.